आपके सामने है class eight English New Gems Ratna Sagar lesson number fifteen Harry Potter learns Quidditch. और इस वीडियो में हम इस पूरे चैप्टर के क्वेश्चन आंसर, एक्सरसाइज और समरी को देखने वाले हैं। तो फर्स्ट हमने इस वीडियो की शुरुआत की है समरी से, और अगर आपने चैप्टर का एक्सप्लेनेशन नहीं देखा है तो चैप्टर का एक्सप्लेनेशन भी आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से देख सकते हैं या फिर चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर। तो फर्स्ट है यहाँ पे समरी जो आपके सामने मैं अभी शो कर रहा हूँ। एक छोटी सी समरी यहाँ पे कुछ एक ही छोटे से पैराग्राफ में लिखी हुई है। फिर इसके बाद हम देखने वाले हैं एक्सरसाइज को। ओके, एक्सरसाइज खत्म होने, सॉरी, समरी खत्म होने के बाद अब आते हैं एक्सरसाइज पर। क्वेश्चन नंबर वन पूछा गया है कि निम्बस 2000 किसका बना हुआ था? महोगनी हैंडल का, जो कि रेडिश ब्राउन कलर का था। नेक्स्ट है when Harry left the Quidditch pitch, जब हैरी क्विडिच पिच की तरफ जा रहा था तो तब कैसा समय था? तब समय था डस्क, यानी घनेरा अंधेरा होने वाला था, शाम के समय था। The club that Wood gave to Potter look like a dash bat, जो स्टिक उसने दी थी किसको? harry Potter को, वो बिल्कुल ऐसी लगती थी जैसे कि राउंडर, जैसे कि हम क्रिकेट में यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है क्रिकेट या फिर किसी भी बैट बॉल में हम यूज़ करते हैं या फिर बेसबॉल में यूज़ करते हैं, तो ऐसी ही स्टिक उसको दी थी। Question number four, the Weasley twins were, Weasley twins कौन थे? बीटर्स। बीटर्स का काम क्या होता था? वो उस ब्लजर बॉल को, जो खतरनाक बॉल होती थी, उससे अपनी टीम को प्रोटेक्ट करते थे। Harry, question number five, Harry was the dash, Harry कौन था? की सीकर था, सॉरी हैरी सीकर यानी खोजी था, और उसकी जॉब क्या थी? To catch the golden golden snitch, यानी उस सुनहरी गेंद को पकड़ने का काम था उसका। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बी में read this sentence answer the questions. First question, first line, now Quidditch is easy to understand even if it is not too easy to play. Question number A, who said this word, कि किसने कही ये वर्ड? ये वर्ड कहे गए हैं ओलिवर वुड के द्वारा। तो स्पीकर ने ऐसा क्यों कहा? क्योंकि स्पीकर का मतलब ये था कि इसको समझ पाना तो आसान है, पर लेकिन इस टेक्निक को समझने के बाद अपने आप में डालना, इसका मास्टर बन जाना, इसमें अच्छे अपने आप को अच्छा कर लेना बड़ा ही मुश्किल काम है, ये इतना आसान गेम नहीं है। Question number B, do you agree और डिसएग्री विद द स्पीकर, क्या आप एग्री हैं या डिसएग्री इस बात से? हमने आंसर दिया है यस, कि हम इस बात से एग्री हैं, क्योंकि एक गोल्डन स्निच को कैच पकड़ पाना बड़ा ही मुश्किल काम है, और साथ ही इसके लिए एक अच्छा सीकर्स भी आप सीकर भी आपको चाहिए, यानी खोची, जो कि harry Potter को बनाया गया था। सेकेंडली, आपको उस ब्लजर खतरनाक बॉल से भी को भी हैंडल करना है कि आपको वो हिट ना कर दे। थर्ड, पूरे गेम को एक झाड़ू के ऊपर बैठकर खेलना पड़ता है, जो कि बड़ा ही मुश्किल काम है। Question number C, जिसमें पूछा गया है have you experience with your understand something easily but found it difficult to do कि आपके साथ कभी ऐसा हुआ है जिस चीज़ को आप बड़ी ही आसानी से समझ गए हो, पर उसको कर पाना आपका के लिए एक मुश्किल काम हो गया हो। ऐसे कोई भी इंस्टेंस कोई भी घटना आपको शेयर करनी है अपनी क्लास में या फिर आप आंसर लिख सकते हो। अपनी तरफ से आप कोई भी आंसर लिख सकते हो। यहाँ पर भी मैंने एक छोटा सा आंसर लिखा है, चाहे तो आप इसको ही लिख लेना। Question number second, never at Hogwarts we have a couple of broken jaw but nothing worse than that. तो ये लाइन स्पीकर ने क्यों कही थी, ठीक है, ये पूछा हुआ है। तो ये स्पीकर ने यानी वुड ने harry Potter के क्वेश्चन की वजह से की थी। harry Potter ने क्वेश्चन पूछा था कि ब्लजर ने क्या कभी किसी को मारा है। Question number B, what had never happen at Hogwarts, कि हॉगवर्ट्स में क्या कभी नहीं हुआ। यहाँ पे लाइन कही गई थी ना फर्स्ट में कि नेवर एट हॉगवर्ट्स, कि हॉगवर्ट्स में ये कभी नहीं हुआ। तो क्या नहीं हुआ हॉगवर्ट्स में, क्योंकि हॉगवर्ट्स में कभी भी क्विडिच के गेम की वजह से किसी की मृत्यु नहीं हुई है। Question number C, what had result in broken jaw, ठीक है, तो क्वेश्चन है इसमें कि ब्रोकन जो यानी जो जबड़ा टूटने की अब इस इस लाइन में बात हुई है, उसका क्या मतलब है कि किस तरीके से आज जबड़ा टूटा है किसका। तो यहाँ पे बताया गया कि वुड ने बताया था कि ब्लजर रॉकेट की तरह उड़ता है और किसी न किसी प्लेयर को उसकी झाड़ू से गिराने की कोशिश करता है, पर इसमें कभी कभार किसी के जबड़े भी टूटा है, ठीक है। नेक्स्ट है आंसर दिस क्वेश्चन में, why could not Harry concentrate on his lesson, कि वो अपने लेसन्स पर ध्यान क्यों नहीं दे पा रहा था हैरी। हैरी अपने लेसन्स पर ध्यान इसलिए नहीं दे पा रहा था क्योंकि उसका ध्यान अपनी झाड़ू की तरफ मुड़ा हुआ था, उस नई झाड़ू की तरफ जो कि उसके बेड के नीचे रखी हुई थी, और साथ ही उस क्विडिच पिच की तरफ उसका ध्यान था जहां पर उस रात वो उस खेल को सीखने वाला था। Question number second, which sentence in the extract suggest that the golden poles are very high. किस एक्सट्रैक्ट से, कहानी के कौन से छोटे हिस्से से आपको पता चलता है कि जो गोल्डन पोल्स थे जिनमें को बॉल को पासिस करके गोल किया जाता था वो बड़ी ही ऊंचाई पर लगे हुए थे। यहाँ पर लाइन है, they remind Harry of little plastic stick muggle children blew bubbles through except that they were fifty feet high. यानी यहाँ पे कहा गया है कि ये लाइन थी जिसमें harry Potter को उन मगल चिल्ड्रंस को, उन अनजादू बच्चों की याद आती है जो इन्हीं तरीके, इसी साइज, इसी तरीके के जो पोल्स होते थे उनमें बबल्स को फुलाया करते थे। आपने देखा होगा कुछ इस इस शेप में मैंने चैप्टर में समझाया था, ठीक है। इस तरीके से जो पोल्स होते थे उनमें बबल्स फुलाया करते थे, और ये पर डिफरेंट ये है कि जो अब ये गेम में देख रहा है वो उनकी ऊंचाई 50 फीट हाई है। तो इस लाइन से हमें पता चलता है ये बात। क्वेश्चन थर्ड में पूछा हुआ है कि इस गेम में कितने प्लेयर्स की जरूरत होती है, तो टोटल 14 प्लेयर्स की जरूरत है। मतलब ये है कि हर टीम में सेवन सेवन प्लेयर होने चाहिए।
Question four, who are the Weasley twin? Weasley twin कौन है? वीजली ट्विन टू बीटर्स हैं वुड की टीम के, जिनका काम है कि वो अपनी टीम के लोगों को प्रोटेक्ट करते हैं और साथ ही उस ब्लजर को हिट कर कर दूसरी टीम की तरफ भेजते हैं। नेक्स्ट है question number D, ठीक है आंसर में why do you think the sneaker balls were gold called the golden snitch, कि स्नीकर बॉल को गोल्डन स्निच क्यों कहा जाता है? तो यहाँ पे आंसर है इसका, a snitch is a small golden ball with silver wing. Snitch क्या है? एक गोल्डन बॉल है जिसके सिल्वर विंग है, इसलिए उसे गोल्डन स्निच कहा जाता है। और साथ ही इसका नाम इसलिए भी पड़ा है क्योंकि इसका कलर, कलर तो पहले से ही वैसे ही गोल्डन है, पर साथ ही अगर इसको पकड़ पाना बड़ा ही मुश्किल है। और साथ ही गोल्डन स्निच इसलिए भी कहा गया है, इसको ये वर्ड इसलिए भी नवाजा गया है क्योंकि इसको पकड़ते ही इन, इनकी टीम को 150 पॉइंट्स एकदम से मिल जाएँगे और इसी के साथ गेम का, गेम का खत, मतलब तक जो गेम है वो ख़त्म हो जाएगा। तो मतलब बात ये समझ में आती है, यही इंपॉर्टेंट बॉल है इस पूरे गेम की, इसलिए इसको ये नाम दिया गया है। नेक्स्ट है वर्ड स्टडी में यहाँ पे सफिक्स लगाने हैं हमें I S H या फिर ए एल या वाई या लाइक या आई सी, इस तरीके से वर्ड्स लगाकर इनको पूरा कंप्लीट करना है। तो फर्स्ट में आंसर आया चाइल्डिश मैनर, सेकंड में नेवल ऑफिसर, थर्ड में एंजेलिक फेस, नेक्स्ट में चाइल्ड लाइक क्वालिटीज, फिफ्थ में सैंडी डेजर्ट। नेक्स्ट है use this expression as instructed. यहाँ पे क्वेश्चन है make a sentence about something that Harry did when the circumstance were challenging, use the word face with a challenge. When face with a challenge Harry use in the presence of mind. इस तरीके से हमें पूरे यहाँ पे सेंटेंसेस बनाने हैं। यहाँ पर टोटल आपके सामने फाइव क्वेश्चंस हैं, तो सभी को मैं फिर से दिखा देता हूँ। नेक्स्ट है यहाँ पे punctuate and write rewrite this piece given below. यहाँ पे मैंने रेडिस में इनको कलर से अलग ही हाईलाइट किया है कि क्या क्या यहाँ पे मिस्टेक है, और अगर आपको भी कुछ और भी मिस्टेक मिलती हैं तो आप भी उनको भी कंप्लीट कर सकते हैं अगर मुझसे कोई छूट गई हो तो। नेक्स्ट है ग्रामर स्टडी में यहाँ पर हमें कुछ वर्ड को चूज करके फिल इन द ब्लैंक्स को यूज करना है। फर्स्ट में आया हैरी, सेकंड ओके, नेक्स्ट है टेलिंग, नेक्स्ट एक्सरसाइजिंग और फिर फिफ्थ स्विमिंग। फिर नेक्स्ट है combine this pair of sentence using infinitive and rewrite them as a single sentence. In sentences को टू सेंटेंसेस हमें दिए हुए हैं, इनको हमें कंप्लीट करना है, यानी इनको जोड़कर हमें एक सेंटेंसेस बनाने हैं, वन ओनली वन सेंटेंस। तो यहाँ पर आपके सामने टोटल फाइव क्वेश्चन के फाइव आंसर हैं। नेक्स्ट इसके बाद हम आ जाती हैं fill in the blanks with suitable participle form of the verb in the box, और ये है आपके सामने आंसर। फर्स्ट में going, second playing, third was, fourth field और फिफ्थ रिग्रेटिंग। नेक्स्ट है Your teacher will read out a passage, listen carefully and answer the question that follow. Question number one, J K Rowling introduce the sport in the Harry Potter series. तो यहाँ पे आएगा क्विडिच कि कौन सा गेम उन्होंने इंट्रोड्यूस किया है इस स्टोरी में, क्विडिच गेम को। नेक्स्ट है the other team use for Muggle Quidditch is ground Quidditch. Next है Muggle Quidditch is the different version of sport. Answer number four, Muggle Quidditch rules are similar to those of wizard Quidditch Quidditch sorry. Tick the equipment use by player of Muggle Quidditch. तो यहाँ पे है कि मतलब किन किन इक्विपमेंट को यूज़ किया जाता था। ब्रूम स्टिक यानी वो जादुई झाड़ू, क्वेफल जो रेड बॉल थी, ब्लेजर जो अटैक करती थी बॉल पर मतलब टीम मेंबर्स पर खतरनाक जो बॉल थी। नेक्स्ट है बैट जिसे बॉल को हिट किया जाता था। उस नेक्स्ट है होप्स, ठीक है, होप्स जिनमें बॉलों को पास कर कर स्कोर किया जाता है। नेक्स्ट है स्पीकिंग पोर्शन में, सॉरी राइटिंग पोर्शन में, write this synopsis in the extract you just read out, not more than 300 words. Remember the guidelines that you are right. ठीक है, यहाँ पे हमें एक सिनॉप्सिस यूज़ करना है इन गाइडलाइंस को यूज़ करते हुए, पर हमने यहाँ पे एक समरी लिखी है, ये जो हमने चैप्टर की समरी थी इसी को लिख दिया है। अगर आपके तरफ से कोई और कोई और सिनॉप्सिस आप लिखना चाहो तो आप खुद ही इसमें लिख सकते हो। तो इसी तरीके से हमारी ये वीडियो यहाँ पे ख़त्म होती है। वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर करना। Thank you, have a nice day, bye.